JP University के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बड़ी खबर, यूनिवर्सिटी द्वारा अभी अभी न्यू सूचना Exam फॉर्म को लेकर जारी कर दिया गया है 18-21 के छात्रों के लिए। जी हाँ दोस्तों, और जितने भी स्टूडेंट्स 2018-21 के इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बताना चाहूँगा कि 2018-21 के छात्रों के लिए बड़ी सूचना जारी। जी हाँ, जितने भी स्टूडेंट्स देख रहे हैं फटाफट अपने मोबाइल फ़ोन का गूगल ओपन कर लीजिए। यदि अगर आप इस वीडियो को लैपटॉप या कंप्यूटर से देख रहे हो तो कोई बात नहीं, गूगल ओपन कर लो और सर्च बॉक्स में टाइप कर दो J P V admission dot O R G लिखकर आपको सर्च कर देना है। जैसे लिखकर सर्च करेंगे आपके सामने जयप्रकाश विश्वविद्यालय का नया विंडो ओपन हो जाएगा। दोस्तों जयप्रकाश विश्वविद्यालय की तरफ से जो भी इंफॉर्मेशन जारी होता है सबसे पहले हमारे चैनल Maurya Guru Academy पर डाला जाता है, तो चैनल पर न्यू हो तो जरूर Subscribe करो। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि जयप्रकाश विश्वविद्यालय की तरफ से Exam फॉर्म और परीक्षा को लेकर क्या अपडेट दिया गया है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं दोस्तों कि आपको मालूम है कि जयप्रकाश विश्वविद्यालय की तरफ से बहुत अभी दो हाल में हाल ही में दो नोटिफिकेशन जारी किया गया था 2018 और 21 के छात्रों के लिए, और मैंने सारी जानकारी Live प्रूफ भी दिया था। दोस्तों आप लोगों को मालूम है कि एडमिशन चल रहा है JP University द्वारा 18-21 के छात्रों का, ठीक है, क्योंकि थर्ड ईयर में अभी भी बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका अभी तक एडमिशन जो है कंप्लीट नहीं हुआ है कुछ कॉलेज का, ठीक है, कुछ कॉलेज का एडमिशन ले लिया गया है और कुछ कॉलेज का एडमिशन की प्रोसेसिंग जो है बाकी है। तो अभी तक जो है एडमिशन कंप्लीट नहीं हुआ है, पर एडमिशन की प्रक्रिया जो है जारी कर दी गई है और डेट को जो है फाइनली अपडेट कर दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर सवाल लगातार स्टूडेंट्स का यह यह बना हुआ है कि आखिर Exam फॉर्म कब से स्टार्ट होगा, क्योंकि दोस्तों जिनका एडमिशन हो चुका है उनका लगातार एक ही सवाल बार बार आ रहा है कि आखिर Exam फॉर्म कब से भरा जाएगा। और जो दोस्तों जिनका एडमिशन चल रहा है उनका भी सवाल है कि आखिर Exam फॉर्म एडमिशन खत्म होने के बाद कब से स्टार्ट होगा। तो चलिए बाय the way आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Exam फॉर्म कब से स्टार्ट होगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा सभी स्टूडेंट्स को कि इस मार्च के लास्ट वीक में जो है आप लोगों का Exam फॉर्म और ऑनलाइन मोड में शुरू हो जाएगा। ये नहीं आप लोगों का जो है 28 मार्च से जो है Exam फॉर्म ऑनलाइन मोड में शुरू होने की पूरी पूरी संभावना है। दोस्तों हो सकता है Exam फॉर्म मार्च के लास्ट वीक तक या अप्रैल के फर्स्ट वीक तक जो है शुरू हो जाए। दोस्तों देखिए, अगर कोई तकनीकी समस्याओं का कारण ना रहा, यानी कोई भी तकनीकी समस्या ना आई अगर यूनिवर्सिटी द्वारा, तो फिर आपका जो है मार्च के लास्ट वीक तक जो है Exam फॉर्म शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर कुछ गड़बड़ हुआ या यूनिवर्सिटी में कोई भी तकनीकी समस्या आई तो फिर मार्च का ए, मतलब कि जो Exam फॉर्म का डेट है आगे भी बढ़ सकता है। तो ध्यान रखें, अभी Exam फॉर्म का कोई भी ऐसा डेट फाइनली ऑफिशियल जो है नोटिफिकेशन नहीं आया है विश्वविद्यालय द्वारा, पर जैसे ही आएगा हम सबसे पहले वीडियो प्रोवाइड करा देंगे आप सभी स्टूडेंट्स को। ओके, अब यहाँ पर दोस्तों बात कर लेते हैं जितने भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं परीक्षा को लेकर। देखिए परीक्षा जो है आप लोगों का थर्ड ईयर का लास्ट में आपको बता देना चाहता हूं कि मार्च के बाद अप्रैल आता है और अप्रैल के बाद मई आता है, ठीक है। अगर मार्च में अगर आप लोगों का Exam फॉर्म शुरू हो जाता है लास्ट वीक तक, तो फिर समझ लीजिए कि अप्रैल के लास्ट वीक तक जो है एग्जाम का रूटीन जारी कर दिया जाएगा।
अगर आप लोगों का Exam फॉर्म मान लीजिए अप्रैल में शुरू होता है, पाँच या छः अप्रैल को शुरू होता है, तो फिर आप लोगों का जो है एग्जाम का रूटीन जो है मई में जारी किया जाएगा, मई के फर्स्ट वीक में, ठीक है। दोस्तों देखिए, JP University थोड़ा सा लेट करता है, लेकिन सही समय पर हर चीज़ें जो है कंप्लीट कर लेता है, तो इसके लिए आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आप लोगों का परीक्षा जो है दोस्तों, आप लोगों को बताना चाहूँगा कि आप लोगों का परीक्षा जो है अप्रैल में लास्ट वीक तक होने की पूरी पूरी संभावना है। पर दोस्तों चिंता मत करिए, इस साल यानी 2022 में ही आप लोगों का थर्ड ईयर जो है कंप्लीट हो जाएगा और आपका जो है Original certificate जो डिग्री होता है यूनिवर्सिटी द्वारा जो मिलता है ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद, वो भी आपको मिल जाएगा लास्ट तक, ठीक है। तो दोस्तों I hope कि वीडियो आपको पसंद आया हो और वीडियो को अपने निजी फ्रेंड दोस्तों को शेयर भी करें। चैनल पर न्यू यूजर है तो जरूर Subscribe करें, इस वीडियो को सपोर्ट करें, सभी जगह शेयर करें, सभी स्टूडेंट्स को बताएं इस वीडियो को शेयर करके, ठीक है। और हाँ यार, जितने भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं ना, Telegram Group को ज्वाइन नहीं किया तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है Telegram Group का, क्लिक करके ज्वाइन हो जाओ। आने वाली सभी नोटिफिकेशन Telegram Group में डाला जाता है सबसे पहले। तो चलिए धन्यवाद, नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे न्यू नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद, जय वंदे मातरम।